एलो वीरा एक ऐसा नैच्रिल प्रड़क्ट है जिसकी मार्केट में हमेशा डिमांड हाई रहती है और इसके डिमांड हाई रहने की दो सबसे बड़ी वज़ा है सबसे पहले तो अगर बात करें इसकी फूड इंडस्टी में फेल्थ बेनिफिट्स होने की वज़े से काफी डिमांड रहती है और दूसरा कॉस्मेटिक इंडस्टी में भी इसकी डिमांड काफी रहती है अलोवेरा एक औशदिये पौधे के रूप में विख्यात है और इसे घरत कुमारी के नाम से भी जाना जाता है अलोवेरा का उपयोग कॉस्मेटिक इंडस्ट्री के साथ साथ मेडिसन मेनिफाक्टरिंग में भी किया जाता है इसमें विटामिन और मिनरल्स की भरपूर मात्रा होने के साथ साथ एंटिबायोटिक और एंटिफंगल जैसे गुण भी मौजूद है अपने इनही गुणों और उपयोगिता के कारण एलोवेरा आज पूरे विश्व में लोग प्रिये है भारत में उच उत्पादक शमता वाली एलोवेरा की प्रजातियां भी उपलब्ध हैं जैसे IEC 111-271, IEC 111-296 और AA-1 जिसका इस्तमाल कई तरह के उपचार और पुन्योर्जी गुणों के लिए उपयोग किया जाता है और इसके जूस की डिमार्ड मार्केट में काफी जादा हाई है तो चलिए आज हम बात कर रहे हैं अलोवेरा जूस मैनिफाक्टरिंग बिजनस के बारे में कि कैसे इसका वियर पार करके आप भी मोटा मुनाफ़ा कमा सकते हैं जो रॉव मेटीरियल आपको अलोवेरा जूस बनाने के लिए चाहिए वो है फ्रेश एलोवेरा, ड्राइ एलोवेरा, पेट बॉटल्स, पैकेजिंग मेटीरियल्स और अब जानते हैं इन रॉव मेटीरियल्स को प्रोसेस करने के लिए आपको कितनी मशीनों की जरूरत होगी जहां तक बात है मशीनों की तो आपको चाहिए मशीनों के साथ कुछ एक्क्यूपमेंट जैसे SS टैंक, मिक्सर टैंक, फोट क्रेट्स आदे की भी जरूरत होगी लेकिन इसे सेटप कैसे करना है और कहां से अच्छी और सस्ती मशीने खरीदें इस तरह की सभी जानकारियों के लिए आप IID से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इन सभी मशीनों के साथ आपको जो एरिया की जरूरत होगी वो लगभग हजार से पंद्रा सो स्क्वेर फीट एरिया होगी जिसमें स्टोरेज एरिया, प्रोडक्शन एरिया और रौ मिटिरियल सेक्शन भी इंक्लूड है और इस एरिया में सभी मशीनों और पूरे प्लांट को चलाने के लिए मैन पावर के तौर पर आपको दो स्किल्ड, दो से तीन अंस्किल्ड, एक सुपर्वाइजर और अन्य वरकर शामिल है यानि की टोटल 6 से 8 लोगों के साथ आप इस बिजनस को शुरू कर सकते हैं अब बात करें इंडस्ट्री सेट अप करने पर जरूरत पढ़ने वाली इलेक्ट्रिक लोड की तो आपको लगभग 12 से 15 किलो वार्ट इलेक्ट्रिक लोड की रिक्वार्मेंट होगी प्रोसेस शुरू करने से पहले आपको बता दे कि अगर आप इस बिजनस में नए है या फिर इसे शुरू करना चाहते हैं तो आप एलोवेरा पल्प को आउट्सोर्स कर सकते हैं उसके बाद आपको उन पल्स को filtration process की मदद से filter करना होगा ताकि उसकी सारे impurities remove हो जाए अगले step में उन्हें boiler की मदद से boil किया जाएगा और chiller में थंडा होने के लिए रख दिया जाएगा जूस को थंडा करने के बाद उसे mixing tank में transfer करे और other additive को mix करे फिर juice को mixing tank से filling tank में transfer करे जहां machine की मदद से इन्हें pet bottles में pack किया जाएगा अब juice की bottle ready है इस पर अपना brand name, MRP और other details print करके market में supply करे अब बारी है financials की यानि investment and profit की जब हम किसी business को शुरू करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि इस VFC को शुरू करने के लिए हमें कितने investment की जरूरत होगी और इस VFC में हम कितना लाप कमा सकते हैं यानि कितना profit कमा सकते हैं अलोवेरा जूस मेकिंग बिजनर को स्मॉल स्केल पर शुरू करने के लिए आपको जिन मशीनों की जरूरत होगी उसकी कीमत लगभग 18 से 20 लाक रुपए होगी और अगर आप दिन भर में 8 घंटे की शिफ्ट में स्मॉल स्केल पर 1000 लीटर प्रोडक्ट का उत्पादन करते हैं और अगर आप इसे होल सेल रेट पर लगभग 80 रुपए पर लीटर में सेल करते हैं तो आपके उत्पादन की सेल वैल्यू लगभग 80,000 होती है इस से कच्चे माल और अन्य लागत निकलने की बाद आप लगभग 10 परसेंट मार्जन यानि की 8,000 रुपए आसानी से बचा सकते हैं मतलब कि आप इस शम्ता पर महीने में 2 लाग आसानी से कमा सकते हैं आपके बिजनस की नीव आपके लाइसेंस ही होते हैं और इस शांदा और अनुदान योजनाओ का भी लाव उठा सकते हैं झाल योजनाओ का भी लाव ठासनी से बचा सकते हैं